हेलो दोस्तों दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं SSC GD कांस्टेबल की ड्यूटीज़ के बारे में। तो दोस्तों SSC GD में टोटल आठ फोर्सेज हैं, जो हैं आपकी NIA, SSF, CISF, SSB, Assam rifle, ITBP, BSF और CRPF. दोस्तों इनमें से आधी फोर्स ऐसी हैं जो हमेशा बॉर्डर पे तैनात रहती हैं, उनकी जो ड्यूटी है वो बॉर्डर पे होती है, और आधी फोर्स ऐसी हैं जो हमारे देश की आंतरिक सुरक्षा करती हैं और उनकी ड्यूटी ऑल ओवर इंडिया कहीं पर भी किसी भी टाइम लगाई जा सकती है। वैसे तो दोस्तों ये सारी की सारी फोर्सेस जनरल ड्यूटी की हैं, किसी भी टाइम किसी को भी कहीं पे बुलाया जा सकता है, लेकिन फिर भी सभी फोर्स की कुछ ड्यूटीज़ हैं जो हमेशा फिक्स होती हैं, तो वही ड्यूटीज़ की हम बात करने वाले हैं। दोस्तों यहाँ पर हम जॉब प्रोफाइल की बात नहीं करेंगे क्योंकि जॉब प्रोफाइल में ड्यूटी के साथ में सैलरी, प्रमोशन, रहना, खाना पीना ये सारी चीज़ें भी डिस्कस होती हैं, तो जॉब प्रोफाइल हम बाद में बात करेंगे, पहले हम सभी फोर्सेस की ड्यूटीज़ देख लेते हैं। दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं BSF की। तो BSF की फुल फॉर्म है बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स। तो दोस्तों ये सिक्योरिटी करती है बॉर्डर की। अब कौन से बॉर्डर पे रहती है बात करते हैं, तो दोस्तों ये भारत पाकिस्तान और भारत बांग्लादेश सीमा की रक्षा करती है। साथ में सीमावर्ती इलाकों में रहने वाले लोगों के बीच सुरक्षा की भावना को बढ़ावा देती है। मतलब जो पाकिस्तान बॉर्डर के आसपास का इलाका है और जो बांग्लादेश बॉर्डर के आसपास का इलाका है, वहाँ पर जो लोग रह रहे हैं उनकी सुरक्षा की जिम्मेदारी BSF के कंधों पर होती है। दूसरा अगर हम बात करें तो अंतर सीमा अपराधों को रोकने के लिए, यानी ये जो दोनों सीमाएं हैं, दोनों बॉर्डर हैं, इसके आसपास में अगर कोई भी आपराधिक गतिविधि होती है तो उसको BSF के द्वारा रोका जाता है। तीसरा है भारत के क्षेत्र से अनधिकृत प्रवेश या निकासी को रोकना, यानी दोस्तों भारत से कोई ऐसा सामान है जो गैरकानूनी रूप से बाहर ले जाया जा रहा है या फिर किसी और देश से इन दोनों बॉर्डर के थ्रू अंदर लाया जा रहा है, तो दोस्तों उसको रोकने का काम BSF का होता है। आगे है सीमा पर तस्करी और किसी अन्य अवैध गतिविधियों को रोकना, यानी ये जो दोनों बॉर्डर्स हैं इन पे किसी प्रकार की अगर कोई अ, अवैध गतिविधि हो रही है या कोई ऐसा सामान है जो गैरकानूनी रूप से या तो बेचा जा रहा है या खरीदा जा रहा है, कोई भी गतिविधि हो रही है तो उस पर नज़र रखेगी BSF और अगर वो गैरकानूनी है तो उसको रोकेगी। आगे है घुसपैठ रोकथाम से संबंधित कर्तव्य ट्रांस सीमा में खुफिया जानकारी इकट्ठा करना, यानी दोस्तों BSF साथ तैनात तो रहती ही रहती है, साथ में पहले से कुछ खुफिया जानकारी है उसको भी इकट्ठा करके रखती है, जिससे कि पहले ही पता चल पाए कि आगे आने वाले टाइम में कहीं कोई जो घुसपैठी है, जो नक्सली है वो तो नहीं आ रहा है या फिर किसी तरह की कोई आपराधिक गतिविधियां तो नहीं होने वाली हैं। दोस्तों अब बात करते हैं CRPF की। तो CRPF की फुल फॉर्म है सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स। दोस्तों CRPF देश का सबसे बड़ा अर्धसैनिक संगठन है और यह सक्रिय रूप से भारत के हर हिस्से की आंतरिक सुरक्षा की देखभाल करता है। तो इसीलिए दोस्तों CRPF के जो जवान हैं उनकी ड्यूटी भारत के किसी भी हिस्से में कभी भी लगाई जा सकती है और यह संगठन भारतीय शांति देखभाल बल और संयुक्त राष्ट्र शांति मिशन के हिस्से के रूप में विदेशों में भी काम कर रहा है। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर जो मेन काम है CRPF के वो बताए गए हैं। देखिए पहला मेन काम तो ये होता है कि जब चुनाव चलते हैं तो उस टाइम पे जितने भी वीआईपी होते हैं, जितने भी मिनिस्टर वगैरह होते हैं, उनकी सुरक्षा की जिम्मेदारी CRPF के कंधों पर डाल दी जाती है। उसके बाद दोस्तों हमारे भारत में आपको पता है कि कितने सारे इलाके नक्सली के हैं, तो जितने भी नक्सली इलाके हैं वहाँ पर उनसे बचने के लिए CRPF की ड्यूटी होती है। ठीक है, और एक काम ये भी है कि जब भारत पर किसी प्रकार की मान लो आपदा आ जाए, चाहे कोई युद्ध हो जाए या कोई प्राकृतिक आपदा आ जाए जैसे बाढ़ वगैरह आ जाए, भूकंप आ जाए, तो उसमें अगर लोगों को किसी प्रकार की क्षति पहुंचती है तो वहाँ पर CRPF सबसे पहले पहुंचती है और लोगों को सुरक्षा देती है, साथ में खाना पहुंचाती है, दवाई पहुंचाती है। तो ये सारे मेन काम CRPF के होते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं CISF की। तो CISF की फुल फॉर्म है सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स। इनका पहला काम होता है विभिन्न पीएसयू और अन्य महत्वपूर्ण बुनियादी ढांचों को सुरक्षा प्रदान करना। यहाँ पर पीएसयू से मतलब है पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग, यानी जो भी पब्लिक सेक्टर हैं, और महत्वपूर्ण बुनियादी ढांचों से मतलब है जो पुरानी इमारतें वगैरह हैं, ताजमहल हो गया, लाल किला हो गया, तो उन सबको ये सुरक्षा प्रदान करते हैं। दूसरा काम है सरकारी आधारभूत संरचनात्मक परियोजनाएं, यानी जितनी भी सरकार द्वारा महत्वपूर्ण परियोजनाएं चलाई जाती हैं जिनकी सुरक्षा आवश्यक है तो उनकी सुरक्षा CISF द्वारा होती है। साथ में औद्योगिक इकाई, यानी जितनी भी इंडस्ट्रियल इकाई है, जो इंडस्ट्रियल एरिया है, उसकी सुरक्षा कौन करता है, CISF के जवान करते हैं। अगला कार्य है जितने भी एयरपोर्ट होते हैं, जो हवाई अड्डे होते हैं, तो उनमें पूरी जो सिक्योरिटी की देखभाल करते हैं वो CISF वाले करते हैं। दिल्ली मेट्रो, तो दोस्तों दिल्ली मेट्रो की सुरक्षा भी CISF द्वारा संभाली जाती है। उसके बाद बात करते हैं औद्योगिक उपक्रम इकाइयों की सुरक्षा, सेफ्टी और बचाव के अलावा CISF अग्नि के खतरों के से भी सुरक्षा प्रदान करती है। यानी जितनी भी इंडस्ट्रियल एरिया होते हैं वहाँ पर चाहे किसी भी प्रकार की सेफ्टी की ज़रूरत होती है तो वो CISF करती है। दोस्तों अब बात करते हैं ITBP की। तो ITBP की फुल फॉर्म है इंडो तिब्बतन बॉर्डर पुलिस। दोस्तों आपको नाम से ही समझ में आ गया होगा कि किस बॉर्डर पे इनकी ड्यूटी लगती है। तो दोस्तों भारत और चीन के बीच की जो सीमा है उसकी रक्षा कौन करते हैं, ITBP के जवान करते हैं। अब दोस्तों अगर हम इनके काम की बात करें तो इनका काम बिल्कुल वैसा ही होता है जैसा BSF का काम होता है पाकिस्तान बॉर्डर और बांग्लादेश बॉर्डर पे। यानी वहाँ पर बॉर्डर के आसपास के जो लोग हैं उनकी सुरक्षा करेंगे, ठीक है, जो तस्करी वगैरह हो रही है या जो अवैध गैरकानूनी काम हो रहे हैं उनको रोकेंगे, कोई ऐसा सामान है जो गैरकानूनी रूप से बाहर जा रहा है या अंदर आ रहा है उसको रोकेंगे। तो सारे के सारे काम इनके भी वैसे ही होते हैं, लेकिन इनकी जो ड्यूटी है वो चीन बॉर्डर पर लगती है।
दोस्तों अब बात करते हैं असम राइफल की। तो दोस्तों असम राइफल को भारत म्यांमार सीमा की सुरक्षा के लिए बनाया गया था। अगर हम और कार्यों की बात करें तो काउंटर विद्रोह और सीमा सुरक्षा संचालन के माध्यम से सेना के नियंत्रण में आंतरिक सुरक्षा का प्रावधान देखना, यानी ये सिर्फ बॉर्डर पर ड्यूटी नहीं देते हैं, आंतरिक सुरक्षा का भी ध्यान रखते हैं ऐसे स्थान जहां पर विद्रोह वगैरह होने का खतरा होता है। साथ में आपातकाल के समय नागरिक शक्ति को सहायता प्रदान करते हैं और ऐसे स्थान जहां पर संचार व्यवस्था, चिकित्सा सहायता और शिक्षा नहीं पहुंच सकती, वहां पर ये इन चीज़ों को पहुंचाते हैं। साथ में युद्ध के समय में यदि आवश्यक हो तो पीछे के क्षेत्रों को सुरक्षित रखने के लिए एक युद्ध बल के रूप में कार्य करते हैं, क्योंकि आप जानते हैं सबसे आगे तो आर्मी हो जाती है, तो जो पीछे का इलाका रह जाता है वहाँ पर ये अपना जो है सिक्योरिटी प्रदान करते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं SSF की। तो SSF की फुल फॉर्म है सेक्रेटेरिएट सिक्योरिटी फोर्स। सेक्रेटेरिएट का मतलब होता है सचिवालय। दोस्तों आप लोगों ने भूगोल में पढ़ा होगा जो अरावली श्रेणी है उसका एक हिस्सा है रायसेना हिल्स की पहाड़ी। तो दोस्तों उसी रायसेना हिल्स की पहाड़ी के ऊपर दिल्ली में केंद्रीय सचिवालय बना हुआ है और उस केंद्रीय सचिवालय की सारी की सारी सुरक्षा की जिम्मेदारी होती है SSF के कंधों पर। चलिए इसको पढ़ लेते हैं। सचिवालय सुरक्षा बल एक मुख्य सुरक्षा अधिकारी के तहत गठित किया गया है। यह इकाई सचिवालय परिसर में प्रवेश देने ना देने के लिए जिम्मेदार है। सचिवालय के द्वार और परिसर के अन्य स्थानों पर गार्ड की पोस्टिंग, आंतरिक अनुशासन का रखरखाव, वाहनों की प्रविष्टि और इसकी पार्किंग, सचिवालय संपत्ति की सुरक्षा, सचिवालय परिसर से सामग्री निकालने के लिए विनिमय इत्यादि इनकी जॉब प्रोफाइल का हिस्सा है। यानी सारी की सारी जो सिक्योरिटी है, सारा जो कार्यभार है सचिवालय का, वो SSF के कंधों पर होता है। दोस्तों अब बात करते हैं SSB की। तो SSB की फुल फॉर्म है सशस्त्र सीमा बल। SSB द्वारा की जाने वाली प्रमुख भूमिकाएं निम्न हैं। दोस्तों जैसा मैंने आपको पीछे बताया कि ITBP चीन बॉर्डर पे और BSF पाकिस्तान और बांग्लादेश के बॉर्डर पे जो काम करती है, वही काम SSB करती है नेपाल और भूटान के बॉर्डर पे। यानी भारत नेपाल और भारत भूटान सीमाओं की रक्षा, सीमा पर अपराध, तस्करी और अन्य राष्ट्रीय विरोधी गतिविधियों को रोकने का काम SSB का होता है। दोस्तों अब बात करते हैं NIA की। तो NIA की फुल फॉर्म है नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी। दोस्तों NIA आतंकवाद का मुकाबला करने वाली एक केंद्रीय एजेंसी है और देश में केंद्रीय आतंकवाद निरोधक कानून प्रवर्तक निकाय के तौर पर कार्य करती है। यानी ये एक ऐसा कानूनी निकाय है जो देश में आतंकी गतिविधियों को रोकने के लिए दिन रात मेहनत करता रहता है। अगर दोस्तों आपकी जॉब NIA में लगती है तो वहाँ पर आपको आईपीएस ऑफिसर्स के नीचे काम करने का मौका मिलता है। अगर इसकी स्थापना की बात की जाए दोस्तों तो इसकी स्थापना मुंबई हमले के बाद 2008 में की गई थी, जिससे कि आगे कोई भी इस तरह का हमला या आतंकी कार्यविधि ना हो पाए देश में। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पर जितनी भी फोर्सेस थी उनका जो मेन मेन काम था वो मैंने आपको बता दिया है। अगर आपको किसी भी फोर्स की जॉब प्रोफाइल चाहिए तो उसके लिए मैं वीडियो बना दूंगा, आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। चलिए, जय हिंद।